कि वांस अकेइन वेल्कम टू माई चैनल शिवा स्टड़ी पॉइंट तो आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे हमारी ओनलें क्लासिस के अंदर हमने इससे पहले करेंट इलेक्टिसिटी का टॉपिक कवर कर लिया है उसके हमने चार पार्ट बनाए थे इसमें हमने फो तो आज के टॉपिक की शुरुवात करते हैं आज हम नुमेरिकल देखेंगे एक लेक्ट्रस्टाटिक के ऊपर कुछ ठीक है तो मारा पहला नुमेरिकल है दो पॉइंट्स पी और क्यों को किसे मेंटेंड किया गया किसी पोटेंशल के ऊपर जो दस वोल्ट है और माइनस चार वोल्ट है बोला एक पॉइंट P है और ये माइनस पॉइंट के हो है, पॉइंट की है जो हो 10 वोल्ट है, पॉइंट के हो है, जो इंधन के ऊपर है, अब वो क्या कहर रहा है वर्क डानी मूविंग था 100 इलक्ट्रों फ्रों पॉइंट P to Q, यह P है और EK है, P से Q हमें 100 इलक्ट्रोंज लेके जाने हैं, तो 100 इलक्ट्रोंज को लेके जाने के लिए कितना वर्क करना पड़ेगा, ओप्शन हमारे पास दिये हुए हैं, अगर आपको यह लगता है कि आप इसको pause करके वीडियो को यहाँ पर solve केज़े, नहीं तो मैं solution करने जा रहा हूँ, अब उसको देखिए, अब हमें पता है कि potential difference का, potential का जो difference होता है, VQ minus VP, वो work done के बराबर होता है, by charge, work done by charge के बराबर होता है, तो यहाँ पर VQ की value क्या है, वो put कर देंगे, VP की value minus 4 है, और VP की value minus 10 है, WP क्यों तो निकालना ही है, राइट, work done तो निकालना है, और जो हमारा charge है, charge क्या से निकालनेगे, अब charge कितना electron लेके जाने है, 100, 100 electron लेके जाने है, एक electron पर कितना charge होता है, 1.6 in 10 to power minus 19 coulomb, और यह negative होता है, तो negative, अब इसको solve करेंगे, तो WP क्यों कितना आ ज गा, 9 is 14, minus 14, minus, negative हो जाएगा, तो 14 in 10, 1.6 into 10 raised to power minus 17 बन जाएगा, रैट, यह 10 raised to power 2 थी, इसके साथ मिलके, इसके साथ मिलके क्या बन जाएगा, यह 10 raised to power 2 थी इसके साथ मिलके इसका क्या बन जाएगा 10 raised to power 17 और यहाँ पे माइनस 14 आना था और यहाँ पे आना था माइनस माइनस positive होगे positive 14 1.6 यह रहा तो इसको calculate करेंगे तो क्या answer आएगा बई 22.4 into 10 raised to power 17 माइनस 17 जाउला जाएगा हमारे पास लेकिन option के अंदर हम देखें तो 17 वाला यह रहा और यह रहा लेकिन दोनों में 2.22 वाला concept कहीं नहीं है जो 224 figure देख रही है यहाँ देख रही है लेकिन यहाँ पे 16 है तो हम इसको 16 में convert कर लेते हैं 16 में convert करेंगे तो क्या बनज़ेगा 2.24 10 raised to power minus 16 जाउला ठीक है 16 जाउला राइट तो यह कौन्स option ठीक हो जाएगा 6th option ठीक हो जाएगा लेकिन यह तो option ठीक हो जाएगा अब problem क्या है कि इसको इतना भी अगर हमें calculate नहीं करना है बैसे तो यह भी बहुत असान है कुछ नहीं आपको formula पता होना चाहिए उसके बाद hourly हो जाएगा यह सारा कुछ है मैं तो करके दिखाया आपको क्योंकि समझा रहा हूँ आप तो इसको hourly कर सकते हो सारा कुछ मेरी simple calculation थी सारी still अगर आपको इतना भी नहीं करना है तो आप क्या कर सकते हो देखिए हमें caution के अंदर क्या given था कि दू पॉइंट है P और क्यों उनके अपस में उसको work done करना है P से क्यों कुछ 100 एक्टरों से लेके जाने है तो हमें सिर्फ formula दिमाग में रखना है और देखना है कि VQ-VP की value-14 आ जाएगी और यहां पर एक minus already है minus minus plus हो जाएगा तो plus वाला answer होगा मतलों या तो यह answer हो सकता है या C answer हो सकता है B और D answer नहीं हो सकते क्योंकि उनमें negative sign है elimination हो गई यह तनी दो की तो अब रहा गया कि इन दोनों में से कौन सा answer है A answer है या C answer है यह choose करना है अब इन दोनों में जो answer है उसको choose करने के लिए हमें पता है 14 है यहां पे और 16 है यहां पे 1.6 को 16 trade कर सकते हो point बाद में हमें यह powers पे ध्यान नहीं देना तो 14 और 16 है 4 को 6 पीछे 14 है और 16 है इनको आपस में multiply करेंगे तो 4 और 6 को multiply करेंगे तो पीछे कितना आएगा 4 आएगा answer के पीछे तो 4 answer के पीछे इसमें नहीं है इसमें है तो answer यह हो जाएगा आप इसको marker क्या सकते हो तो यह by option आप elimination करके answer को ढूंड सकते हो लेकिन condition यह की है इसमें none of these option नहीं होना चाहिए अगर none of these नहीं है तो आप ऐसे कर सकते हो अगले question की तरफ बढ़ते है तो मारा अगला question है कि कोई charge है क्यों कोई charge क्यों को place किया गया opposite corners of square के उपर a charge क्यों is placed at each of the opposite corners of a square a charge small क्यों is placed at each of the other two corners of the square if the net electric force on क्यों is capital क्यों is zero then क्यों बढ़ क्यों is equal to तो क्यों बढ़ क्यों कितने के बराबर होगा पहले तो हम इसको देख लेते हैं कि है क्या situation हम इसको diagramatically draw कर लेते हैं एक square है हमारे पास square के उपर यहां पे हमने capital के होगा लिया तो opposite पे capital के ले लेना है यहां पे small के होगा लिया तो यहां पे भी small के लिया ठीक है राइट इतनी बात clear होगे इमें अब वो क्या कहरा है कि जो capital क्यों ए उसके उपर zero net charge है net electrical force कितनी है उसके उपर zero है तो हमें इसके उपर net electric force कितनी बनानी है zero बनानी है तो हमें पता है कि same charges क्या करते है repel करते है opposite charges क्या करते है attract करते है एक बात तो clear है कि ये क्यों है ये भी क्यों है तो charge क्या होगा इसके same हो गया अगर चार्ट सहीम हो गया तो यह क्या करेंगे रिपेल करेंगे तो इसके उपर जो फोर्स रहेगी इसके कारण वो क्या रहेगी रिपल्शन वाली रहेगी मतलब कि फोर्स ऐसी लगेगी और लेकिन इन दोनों के बीच में जो फोर्स रहेगी और जो इन दोनों के बीच में वो मुझे अभी नहीं मालूं कि वो रिपल्सी रहेगी या अट्रक्टिव रहेगी क्लियर होगी ये बात इन दोनों के बीच में तो फोर्स हंडर प्रसंट रिपल्सी रहेगी रिपल करेगा उसको F हमने वो फोर्स माली जिसके साथ वो रिपल कर रहे हैं लेकिन इन दोनों के बीच और इन दोनों के बीच का फोर्स का पता नहीं कि रिपल्सीव है पता नहीं एट्रक्टिव है हमें इसको ऐसे लेके चलता हो भी अब अगर हम यहाँ पे जिरो बनाना है नेट फोर्स तो अगर ये F फोर्स इदर लग रही है इसके बराबर बिल्कुल फोर्स एक इदर लगनी चाहिए जिसका मेगनिचूड बराबर हो लेकिन डारेक्शन इससे ओपोजिट होगी जिससे क्या होगा यहाँ पे जो नेट फोर्स हो जीरो हो जाएगी अगर इस क्यों और इस क्यों के बीच में फोर्स है जो अट्रक्टिव है और इन दोनों के बीच भी अट्रक्टिव होगी फिर तो इन दोनों के कारण जो अट्रक्टिव और अगर इन दोनों के बीच रिपल्सिव है और इन दोनों के बीच भी रिपल्सिव होगी क्योंकि चार्ट सेम हो रहे है suppose इन दोनों की बीच जो force है वो repulsive है तो repulsive force इधर लगेगी इन दोनों के करण किस तरफ लगेगी इधर और इन दोनों के करण किदर लगेगी इधर लगेगी इस point के उपर तो इन दोनों की जो resultant force है वो इस तरफ ही आ जाएगी तो net force जीरो नहीं होगी उल्टा increase हो जाएगी हमेरे तो decrease करनी है जीरो करनी है तो इसलिए हम इन दोनों की force को क्या suppose करेंगे? attractive suppose करेंगे तो attractive suppose करेंगे तो यह इधर लग जाएगी इसको हमने f dash माल लिया जो इन दोनों की बीच में अगर इन दोनों की बीच में f dash है तो इन दोनों की बीच में भी क्या रहेगी? f dash रहेगी और यह attractive इधर लगेगी तो यह resultant force हमें कुछ ऐसे मिल जाएगी इधर तो resultant force है जो इससे हो गया तो हमने इसको r बॉल दिया इन दोनों का resultant force है vector law of addition से मिलेगी हमें यह तो जो यह force है और यह force है यह equal भी होगी और opposite direction में भी है तब ही इस पे क्या होना चाहिए होगी? 0 मतलब r यह r plus f इसकी value क्या होगी? 0 होगी, right? मतलब r is equal to negative of f, right? इतनी बात clear होगी? अब r की value क्या होगी? r क्या है? in terms of f kya निकलेगी? unroot of unroot of 2 f dash अब यह मैं बताऊँ आपको कैसे निकली? unroot of 2 f dash अब देखिए, यहाँ पे pythagoras लगाई है, यह 90 degree हो गया यह pythagoras लगाई है, अब यह f dash है इसके बराबर यह होगा यह भी f dash होगा, यह f dash है यह f dash है, यह hyper news है यह perpendicular base कुछ भी मालो, यह perpendicular base हो जागा तो f dash का square plus f dash का square is equal to f dash का square plus f dash का square अब इसको देखिए, f dash square plus f dash का square is equal to r square तो यहाँ पर 2 f dash square is equal to r square और r की value कहाज़े कि under root of 2 f dash I think यहाँ तक clear होगी बात है अब r की value मैंने put कर दी under root of 2 f dash लेकिन f तो अभी हमें इसको as अच्छ रख लेते हैं अब आप देखिए force क्या होता है force is equal to constant जिसको 1 by 4 pi epsilon not भी बोलते हैं q1 q2 by r square अगर हम इस दोनों के बीच का distance है इन दोनों के बीच का जो distance है उसको हम माल ले x क्या माल ले x माल ले अगर हम इन दोनों के बीच के distance को x suppose कर ले तो यह square है square की सारी sides क्या होती है equal होती है तो सब के बीच में distance क्या रहेगा x रहेगा अगर हमें f dash निकालनी है तो f dash या इदर से निकालो या इदर से निकालो एक ही बात है ये तो under 2 तो ऐसे ही रहेगा into f dash है f dash का formula क्या है k q1 q1 यहाँ पर क्या है q2 q2 क्या है q small q by r square distance कितना है x x square is equal to negative यह रही रहा f का formula क्या है k अब यहाँ पर kya ab in इन दोनों के बीच में देखे f kis के बीच लग रही है इन दोनों के बीच लग रही है q1 क्या है kya हुए capital के हुए r square अब यह वहला distance है यह बिच है और यह भी तो x होगा यह भी x है यह भी x है python लगाएंगे तो क्या मिलेगा क्योंकि square पे हर दो साइट के फिच में अंकल कितना होता है 90 डिग्री पाइटावर्स लगा कि यहाँ पे भी इसी तरीके से क्या जाएगा अंडरू 2 X उसका square करना है square होगा clear होगी इतनी बात यहाँ तक बात clear होगी अब इसको solve करेंगे बहुत यहाँ तरीक है solve करने का तो simple कुछ calculation करनी है बस और कुछ में नहीं करना है यह क्यों से क्यों कट जाएगा यह के से क्य कट जाएगा X square से यह वला X square आएगा निकल के यह भी कट जाएगा अंडरू 2 को square करने हैं 2 बनने का 2 अंडरू 2 इदर आजाएगा Q by Q ratio निकाल लेथे और यह हमारी क्या आगी माइनस 2 अंडरू 2 आगे तो option में कौन सा ठीक होगा D option ठीक होगा I hope यह clear होगे आपका इस situation आगे बढ़ते हैं अगले question की तरह तो मारा अगला question क्या है कि अगर G E और G M G E और G M acceleration due to gravity है surfaces के उपर Earth और Moon के respectively अगर Millikan Oil Drop Experiment perform किया जाए Millikan Oil Drop Experiment हमने perform किया कहाँ पर Moon पे भी किया और Earth पे भी किया तो उससे जो value आएगी electronic charge on Moon और electronic charge on Earth की उसकी ratio क्या रहेगी मुझे एक बात बताईए सारे caution के बीच में caution ने बहुत कुछ बोल रखा है उस सब को छोड़ गया आप मुझे इतना सब बताईए वस जो electronic charge क्यो है क्या वो G पे depend करता है gravity पे depend करता है acceleration due to gravity पे charge क्योँ depend करता है या नहीं करता बिल्कुल नहीं करता कोई relation नहीं है तो relation नहीं है तो इसका मतलब जो value moon पे होगी वही अर्थ पे है या जो अर्थ पे है वही moon पे है तो answer same आएगा काट के answer कितना आजाएगा one आजाएगा तो one आजाएगा तो सीधा answer इसको mark करतीज़े कुछ भी सोचने की जुरूद नहीं है कुछ निकालने की कुछ calculate करने की जुरूद नहीं है तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो caution को जरूरी नहीं है कि हर बार solve ही करना है कभी कभी caution में ऐसे उलजा दिया होता है examiner ने आपको answer सीधा ही हो उसका होता है तो इतना कुछ करने की जरूरी नहीं थी इसमें आगे बढ़ते हैं अगले caution की तरफ अगला caution देखिए है work done in placing the charge of 8 into 10 raise to minus 18 column on a condenser of capacity 100 microfarad 100 microfarad की अगर capacity है condenser की तो उसमें charge है जो इतना किया गया है उसको work कितना किया गया हो इतना charge place करना है उसको कितना work करना पड़ेगा इतना charge place करने के लिए condenser के उपर जिसकी capacity कितनी है मुझे एक बता बताईए मैंने last के अंदर आपको last जो हमने वीडियो देखिए थी formulas वाली उसमें एक formula discuss किया था कि जो energy store होती है वो किसके बड़ाब रहती half into q q square by c एक ये formula discuss किया था ना मैंने आपके साथ ठीक है इसके और भी फैसे discuss किया थे मैंने जैसे discuss किया था कि कई formula होता है half into q v भी होता है और half into c v square भी होता है ये हमने discuss किया हुआ है सारा और q is equal to c v होता है तो कैसे यह सारे formula बने मैंने यह सारा कुछ आपके सारे discuss किया हूँ लेकिन यहाँ पर यह बना formula क्यों लगेगा भई charge दिया हुआ है कितना करना है यह रहा और c capacity capacity दिया हुई है उसकी capacity दिया हुई है यह सारा मैं जो पता है तो मुझे पता क्या करना है work done work done कि form में store होता है energy की form में तो यह का formula लगा दिया है मैंने तो value put कर दूँगा half into k की value क्या 8 into 10 raised to power minus 18 by c की value क्या इसका square होगा c की value क्या 100 micro farad micro है 10 raised to power minus 6 आजाएगा micro क्या होता है उसको convert कर देंगे farad में तो 10 raised to power minus 6 अब इसको solve करेंगे तो कुछ भी नहीं है यहाँ पर यह कहा रहा है 8 into 8 by 2 10 raised to power minus 36 by यह 2 कटके यहाँ पर 10 raised to power minus 4 आजाएगा अब आब इसको solve करेंगे 4 आजाएगा 8 4 दा 32 into 10 raised to power यह उपर जाके 10 raised to power minus 32 बन जाएगा तो option D क्या हो जाएगा आपका D option आपका correct option बन जाएगा clear अब यह 4 question हमने यहाँ पर solve कर लिए अब एक question हर बार की तरह आपको homework में मिलेगा तो वो question देखिए द्यान से आपको यह solve करना है अगर यह solve नहीं भी हुआ तो भी कोई बात नहीं हम इकल इसको solve करेंगे फिर athin spherical shell of radius r कोई shell है जिसका radius r है has a charge के उसके उपर charge के उप spread किया हुआ है uniformly surface के उपर उसको charge के उपर को spread किया हुआ which graph represents the electric field produced by shell जो shell है वो कुछ electric field produce करेगा तो कौन सा graph है जो उसके electric field को represent कर रहा है किस range के अंदर 0 to infinity अब 0 क्या हो जगा है center और infinity वाला infinite तक और r है क्या distance from the center तो 0 मतलब center पर ही और infinity वाला center से बहुत दूर तो इन चारों में से कौन सा graph इसको represent कर रहा है अब ध्यान से देख लिजे इन चारों graphs को एक ये रहा एक ये है और ये और ये अब इसको screenshot ले लिजे इस question का so that अब इसको अच्छे से solve कर पहूं और मुझे comment करके आप answer बता सकते हैं अगर आपको solve हो नहीं तो कल हम इसको discuss करेंगे कि इस cancer क्या हो सकता है thank you so much for watching the video please like the video and share the video with your friends and also hit the bell icon and subscribe the button if you have not subscribed the channel yet thank you so much